वेलकम स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग क्लास 12 Biology के chapter 2 reproduction in flowering plants के अंतर्गत fertilization के प्रोसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, fertilization जो है वह प्लांट्स में या एनिमल्स में होने वाला एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो है वो प्रोसेस है। इसके अंतर्गत जो है मेल गैमीट और फीमेल गैमीट का फ्यूजन होता है, जिसके पश्चात जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। पौधों में यह प्रक्रिया पॉलिनेशन के पश्चात होती है या पॉलिनेशन के बाद होती है। इसमें इसकी खोज जो है पौधों में स्ट्रासबर्गर नाम के वैज्ञानिक ने 1884 में मोनोट्रापा नामक प्लांट में इसके बारे में डिस्कवर किया था। अब fertilization जो है उसके पश्चात जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। यह जो जाइगोट है वह फर्स्ट सेल होता है स्पोरोफाइट का। ध्यान रखना है यहाँ पर, जब fertilization के पश्चात जाइगोट का फॉर्मेशन होता है तो वह जाइगोट में फिर माइटोसिस की प्रक्रिया होगी और माइटोसिस की प्रक्रिया के पश्चात वह जो है धीरे-धीरे विकसित होगा और बीज में वह, अ, मतलब डेवलप हो जाएगा, एम्ब्रियो के रूप में वह रहेगा बीज के अंदर, सीड के अंदर। और फिर जब यह सीड जो है जर्मिनेट होगा तो वह नए पौधे का निर्माण करेगा। यह जो पौधा होता है या ये जो लाइफ होता है उसको हम लोग स्पोरोफाइट लाइफ साइकिल इसका कहते हैं। और इसी स्पोरोफाइट के अंतर्गत जो है इनमें फिर मियोसिस की प्रक्रिया के द्वारा स्पोर्स का फॉर्मेशन होगा, जैसे हम लोगों ने देखा था माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर। फिर उसके बाद इन मा-, माइक्रोस्पोर हो चाहे मेगास्पोर हो, इसमें माइटोसिस की प्रक्रिया होगी और गैमेट्स का फॉर्मेशन होगा। और ये जो, अ, मीन्स इस तरह से फिर वो गैमेटोफाइट में वो बदल जाएँगे। तो ये जो लाइफ साइकिल होता है प्लांट्स में, ये डिप्लो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल कहलाता है, क्योंकि जो ये जो स्पोरोफाइट बनता है वह डिप्लॉयड अवस्था होती है और जो गैमेटोफाइट जो होता है वह हैप्लॉयड अवस्था होती है। तो इस तरह से पौधों में एक बार जो है मियोसिस की प्रक्रिया होगी जब स्पोर्स से वह मीन्स स्पोर्स का जब फॉर्मेशन होगा, और उसके बाद फिर दो बार इसमें माइटोसिस की प्रक्रिया होती है। एक तो गैमेट बनने के लिए माइटोसिस की प्रक्रिया होती है स्पोर्स में पहला, और दूसरा जो है जाइगोट बनने के बाद जो है वह माइटोसिस की प्रक्रिया के द्वारा वह अपना मतलब डेवलपमेंट करता है। तो यह था स्पोरोफाइट के बारे में थोड़ा सा जानकारी एक बार रिकॉल करने के लिए। अब यह जो fertilization की प्रक्रिया जो होती है फ्लावरिंग प्लांट्स में, यह इन चार स्टेप्स में हम लोग इसको स्टडी करेंगे। तो जो सबसे पहला जो स्टेप है उसमें है germination of pollen grains. ये जो pollen ग्रेन्स होते हैं जब वो फॉर्म हो जाते हैं तो चाहे वो हवा के माध्यम से या पानी के माध्यम से या इंसेक्ट्स के माध्यम से वह stigma पर आते हैं और वहाँ पर वो जर्मिनेट होगा यदि वो सेम स्पीसीज का है तो।
दूसरा जो उसके बाद स्टेप आएगा, जब वह जर्मिनेट हो जाता है पॉलन ग्रेन्स, तो उसमें pollen tube का फॉर्मेशन होता है और वह pollen tube जो है वह ovule के अंदर कैसे प्रवेश करता है, इसके बारे में हम लोग इस दूसरे स्टेप में डिस्कस करेंगे। फिर तीसरे स्टेप में हम लोग देखेंगे कि pollen tube जो है वह ओव्यूल्स में तो प्रवेश कर चुका है, अब वह embryo sac में कैसे, जो भ्रूण कोश है उसमें कैसे वह एंट्री लेता है। उसके बाद हम लोग double fertilization के बारे में जानेंगे। पौधों में जो होती है fertilization की प्रक्रिया दो चरणों में संपन्न होती है या दो बार fertilization की प्रक्रिया होती है, क्योंकि इसमें दो मेल गैमेट्स बनते हैं। एक मेल गैमेट है जो कि एग सेल से फर्टिलाइज करेगा और उसके द्वारा जो है जाइगोट का निर्माण होगा और यह जाइगोट आगे चलकर एम्ब्रियो में और फिर नए पौधे का निर्माण करेगा। और जो दूसरा मेल गैमेट है वह पोलर न्यूक्लियाई या सेकेंडरी न्यूक्लियस से फर्टिलाइज करता है और एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन करता है। तो चूंकि इसमें दो बार fertilization की प्रक्रिया होती है इसलिए इसे double fertilization कह-, कहते हैं। इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। इन स्टेप्स को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा हम लोग pollen pistil interaction के बारे में थोड़ा सा समझेंगे। देखिए, हवा में जो है बहुत सारे प्रकार के जो है पॉलन ग्रेन्स जो है वो तैरते रहते हैं या फ्लोट करते रहते हैं। तो ये जब पॉलन ग्रेन्स जब stigma पर पहुंचते हैं तो यदि वह सेम स्पीसीज का है वो stigma और पॉलन ग्रेन, तो वो पॉलन ग्रेन को stigma जो है वह जर्मिनेट करने के लिए अलाउ करता है, नहीं तो वह पॉलन ग्रेन जो है वह डीजनरेट कर जाएगा। तो ये जो प्रक्रिया होती है पॉलन ग्रेन का stigma पर आना और stigma पर आने के पश्चात उसमें pollen tube का फॉर्मेशन होना और उस pollen tube के का जो है embryo sac में प्रवेश करना या ovule में प्रवेश करना, यहाँ तक की जो पूरी प्रक्रिया होती है वह pollen pistil interaction कहलाता है। यह एक तरह का केमिकल interaction यहाँ पर होता है, मतलब केमिकल्स के द्वारा यहाँ पर जो है पहचान करी जाती है, क्योंकि जो पिस्टल होता है उसमें यह पहचान करने की क्षमता होती है कि कौन सा जो पॉलन ग्रेन है वह राइट टाइप का है और कौन सा रॉन्ग टाइप का है। यहाँ ध्यान देंगे हम लोग, Pistil has ability to recognize the pollen whether it is right type, it is of right type or of wrong type। मतलब पिस्टल जो है वह यह पहचान सकता है कि कौन सा पॉलन ग्रेन सही है, यानी वो उसकी स्पीसीज का है। अब आगे जो है ये जितने भी इवेंट्स होते हैं, पॉलन का डिपोजिशन जो stigma पर होता है वहाँ से pollen tube जब ovule के अंदर जो प्रवेश करता है तो यह जो पूरी प्रक्रिया है यह pollen pistil interaction कहलाती है। यह जो है केमिकल कंपोनेंट्स के द्वारा जो पॉलन ग्रेन और पिस्टल जो होता है उस पर जो केमिकल कंपोनेंट्स होते हैं उसके द्वारा यह मेडिटेट की जाती है या उसके द्वारा यह संपन्न कराई जाती है। इस प्रक्रिया में हमें ध्यान रखना है कि जो कॉम्पैटिबिलिटी प्रोटीन जो बनते हैं टेपेटम के द्वारा जो पॉलन ग्रेन्स पर पाए जाते हैं, यह जो है मदद करता है पिस्टल को कि पहचानने में कि वे जो कॉम्पैटिबिलिटी प्रोटीन्स होते हैं वो हेल्प करते हैं रिकॉग्नाइज करने में कि वह सेल सेम स्पीसीज का ही पॉलन ग्रेन है, तब वह पिस्टल उसको जर्मिनेट करने के लिए अलाउ करेगा।
अब उसके बाद एक दूसरा जो प्रोसेस यहाँ पे एक और चलता है, देखिए कॉम्पेटिबिलिटी प्रोटीन्स यहाँ पे काम करते हैं और जो सेल्फ स्टेराइलिटी या सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी का जो प्रोसेस होता है जिसके बारे में हम लोगों ने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, यह भी जो है यहाँ पर मदद करता है। यह सेल्फ स्टेराइलिटी जो है क्रॉस पॉलिनेशन का ही एक जो है कह सकते हैं एडेप्टेशन था, जिसमें हमने देखा था कि कैसे same species sorry same plant का जो पॉलन ग्रेन जब उसी प्लांट के stigma पर पहुँचता है तो वो जर्मिनेट नहीं होता है, जबकि दूसरे पॉलन ग्रेन जो सेम स्पीसीज के होते हैं जब stigma पर आते हैं तो वो आसानी से जर्मिनेट करते हैं। तो यहाँ पर यह सेल्फ स्टेराइलिटी जो है इसी को हम लोग कहते हैं और यह भी यहाँ पर वर्क करता है, तब जाकर जो है pollen tube का फॉर्मेशन होता है पॉलन ग्रेन के द्वारा और pistil उसको अपने द्वारा मतलब उसमें जर्मिनेट करने के लिए उसका stigma जो है वो अलाउ करता है। तो चलिए हम लोग अब आगे देखेंगे इन स्टेप्स के बारे में एक एक करके। सबसे पहले हम लोग जर्मिनेशन ऑफ पॉलन ग्रेन्स के बारे में, तो अब हम लोग fertilization के पहले स्टेप के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए पहला स्टेप जो है जिसमें जो जर्मिनेशन होता है पॉलन ग्रेन्स का और pollen tube का फॉर्मेशन होता है, उसके अंतर्गत होता क्या है, जो पॉलन ग्रेन्स जैसे ही stigma पर पहुँचते हैं तो वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं, stigma से जो है मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं, उसके साथ साथ शुगर कंटेंट को भी एब्जॉर्ब करते हैं और वो स्वेल अप कर जाते हैं, मतलब फूल जाते हैं। अब क्या होता है, जो इंटाइन होता है वह पॉलन ग्रेन्स का जो इंटाइन होता है वह किसी एक जर्म पोर से जो है वह बाहर की तरफ ट्यूब के रूप में निकलता है। उस ट्यूब जैसी संरचना को हम लोग pollen tube कहते हैं। इसकी जो सबसे पहले डिस्कवरी इसके बारे में जी बी एमिकी नाम के, अ, साइंटिस्ट जो हैं वो एक मैथमेटिशियन थे, लेकिन फिर भी उन्होंने इसका डिस्कवरी किया था। और वो पोर्टुलाका जो प्लांट होता है जो हम लोग देखते हैं नौ बजिया दस बजिया जो फूल हम लोग बोलते हैं इस तरह से, वह उस प्लांट में उन्होंने इस pollen tube की सबसे पहले डिस्कवरी की थी। जब pollen tube का जो फॉर्मेशन होता है तो यह pollen tube प्रोड्यूस करता है कुछ खास तरह के एंजाइम्स को, जैसे उसमें पेक्टिनेज है जो कि पेक्टिन को डिसॉल्व करेगा, और कुछ हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं जो कि जो stigma या जो सॉलिड स्टाइल होता है उसको डाइजेस्ट करते हैं। यहाँ ध्यान देना है कि जो मोनोकॉट्स में हॉलो स्टाइल पाया जाता है और जो डाइकॉट्स होते हैं उनमें जो है सॉलिड स्टाइल पाया जाता है। तो जो हॉलो स्टाइल होता है उसमें कैनाल लाइक, अ, जो मतलब स्ट्रक्चर, मतलब उसका जो अंदर का स्ट्रक्चर होता है वो एक कैनाल लाइक होता है और जो कि स्पेशल ग्लैंडुलर सेल्स के द्वारा लाइंड होता है। तो उसी इस मतलब कैनाल के किसी एक साइड से जो है pollen tube जो है वह, अ, मतलब अटैच्ड होता हुआ आगे की तरफ बढ़ता है। जबकि जो सॉलिड स्टाइल होते हैं उसमें जो वो सेल से भरा हुआ होता है, तो जो सेल्स जो होते हैं उसके बीच के जो इंटरसेलुलर स्पेसेस होते हैं उसके थ्रू जो है pollen tube का ग्रोथ होता है और उसी दौरान जो है ये पेक्टिनेज और हाइड्रोलाइटिक एंजाइम सिक्रीट होते हैं जो कि उन सेल्स के बीच रास्ता बनाते चले जाते हैं और जो है pollen tube जो है वो आगे की तरफ बढ़ता चला जाता है।
अब तो जब pollen tube जो है वह स्टाइल में मूव करता है तो जो सबसे पहले क्या होता है कि उसका जो ट्यूब न्यूक्लियस होता है या जो वेजिटेटिव न्यूक्लियस जिसको हम लोग बोलते हैं, वह उस ट्यूब में सबसे पहले एंट्री लेता है। उसका जो अधिकतर जो साइटोप्लाज्म होता है वह उसी टिप की ओर, pollen tube का जो टिप होता है उस पर पाया जाएगा या उसमें पाया जाता है। यहाँ ध्यान रखना है एक और चीज़ कि जो ट्यूब न्यूक्लियस होता है वही कंट्रोल करता है और डायरेक्ट करता है pollen tube के ग्रोथ को कि किस डायरेक्शन में हमें जाना है, तो वह मदद करता है ट्यूब न्यूक्लियस उसमें। अब यहाँ पर क्या है, उसके बाद जो है उस ट्यूब न्यूक्लियस के पीछे जो है जनरेटिव सेल जो होता है वह पाया जाएगा या वह उसके पीछे रहता है। अब जब जनरेटिव सेल जो होता है, यानी ये जो हम लोग अवस्था देख रहे हैं, यहाँ टू सेल्ड अवस्था देख रहे हैं, जो pollen ग्रेन्स में जो टू सेल्ड अवस्था थी, यानी एक जनरेटिव सेल और एक वेजिटेटिव सेल वाली अवस्था की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। अब जैसे ही जनरेटिव सेल नीचे की तरफ मूव करेगा तो यह जनरेटिव सेल जो है वो माइटोसिस की प्रक्रिया के द्वारा डिवाइड करता है और दो मेल गैमेट्स का फॉर्मेशन करता है। ये दोनों मे, मेल गैमेट जो होंगे वो नॉन मोटाइल होते हैं, ध्यान रखना है यहाँ पर। अब ये pollen tube का जो मूवमेंट होता है उसका रेट होता है, यहाँ ध्यान देंगे वन से लेकर सिक्स मिलीमीटर पर आवर इसका स्पीड होता है मूवमेंट का या ग्रोथ होने का, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब pollen tube जो होता है वो कीमोट्रॉपिक मूवमेंट शो करता है, रासायनिक अनुवर्तन जो है वह ट्रॉपिक मूवमेंट का एक टाइप होता है कीमोट्रॉपिक मूवमेंट। जब कोई स्ट्रक्चर जनरली वो जो मीन्स कह सकते हैं लिविंग स्ट्रक्चर है वह किसी केमिकल के अट्रैक्शन के कारण या केमिकल्स के कारण जो है वो अट्रैक्ट होता है, तो उस तरह के मूवमेंट को जो है और कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं या जो प्लांट का स्ट्रक्चर या कोई भी पार्ट जो है जब वह इस केमिकल के तरफ जो है वह मूवमेंट शो करता है तो इस तरह के मूवमेंट को हम लोग कीमोट्रॉपिक मूवमेंट कहते हैं। तो ये क्या होता है, pollen tube जो है वह सिनर्जिड्स के तरफ जो है वह कीमोट्रॉपिक मूवमेंट को शो करते हैं। यहाँ ध्यान देना है कि ये जो सिनर्जिड्स है ये कुछ केमिकल्स का सिक्रीशन करता है जो कि उस pollen tube को अपनी तरफ आकर्षित करता है या अट्रैक्ट करता है और उसी के तरफ जो है pollen tube जो है बढ़ते हैं। तो यहाँ पर एक ये ध्यान देना है आपको, कैल्शियम, बोरोन और इनोसाइटोल जो है शुगर कॉम्प्लेक्स, इसमें यहाँ पर ये केमिकल जो है वो बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है। यहाँ ध्यान देना है आपको कि जो बोरोन होता है वह पॉलन ग्रेन में प्रेजेंट होता है, जो कैल्शियम और इनोसाइटोल जो शुगर कॉम्प्लेक्स है वो पिस्टल के द्वारा वो सिक्रीट होते हैं। तो ये जो दोनों है बोरोन जो है और कैल्शियम, ये दोनों जो है pollen tube ग्रोथ के जर्मिनेशन में और उसके ग्रोथ में बहुत ही ज़्यादा मेजर रोल प्ले करते हैं। अब एक और चीज़ आपको यहाँ ध्यान देना है, एक टर्म है यहाँ पर साइफोनोगेमी। जब देखिए साइफोन का मतलब होता है ट्यूब, तो जो मेल गैमेट जो होते हैं जो प्लांट्स में जब वह Pollen tube के द्वारा जो है मूवमेंट करते हैं या एग सेल की तरफ जो है वो जाते हैं, तो इस तरह की प्रक्रिया को हम लोग साइफोनोगेमी कहते हैं। यहाँ ध्यान देना है, when male gametes are brought to egg cell of embryo sac by pollen tube, this is called siphonogamy. इस साइफोनोगेमी के बारे में भी स्ट्रासबर्गर ने ही बताया था, जिन्होंने fertilization का डिस्कवरी किया था प्लांट में। तो ये ध्यान रखना है आपको। ये साइफोनोगेमी जो होता है वह दो तरह का होता है। एक होता है मोनोसाइफोनोगेमी जो कि अधिकांश प्लांट्स में होता है, यहाँ पर एक ही pollen tube का फॉर्मेशन होता है, जबकि पॉलीसाइफोनोगेमी जो होता है, जो कि कुछ प्लांट्स में जैसे मैल्विया और एल्थिया में पाए जाते हैं, यहाँ पर pollen ट्यूब्स का फॉर्मेशन ज़्यादा नंबर्स में होता है, लेकिन उनमें से सिर्फ एक ही जो pollen tube वह ग्रोथ करेगा, बाकी जो है वो डीजनरेट कर जाते हैं। अब आपको यहाँ ध्यान देना है, जो pollen tube होता है वो सबसे लॉन्गेस्ट pollen tube जो है वह जी मेज जो मकई होता है उसमें पाया जाता है, और जो शॉर्टेस्ट pollen tube जो होता है वह जो है एक प्लांट होता है बीटा वल्गरिस, उसमें पाया जाता है। तो लॉन्गेस्ट pollen tube जी मेज में पाई जाती है, और जो स्मॉलेस्ट pollen tube होती है वह जो है बीटा वल्गरिस नाम के प्लांट में पाई जाती है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले स्टेप की ओर। अब हम लोग ovule के अंदर जो है pollen tube कैसे एंट्री लेता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए, जैसे ही वो ओवरी में जो pollen tube है जब रीच करता है तो उसके पास तीन रास्ते होते हैं जिसके द्वारा वह ovule के अंदर जो है वो प्रवेश करेगा। तो सबसे पहला है वह है porogamy, बीजांड द्वारी प्रवेश। दूसरा है chalazogamy, जिसको हम लोग निभागीय प्रवेश बोलते हैं। तीसरा है mesogamy, अध्यावर्णीय प्रवेश। जो porogamy होता है उसमें देखिए माइक्रोपाइल की तरफ से जो ये pollen tube है, देखिए ये ovule हो गया, ये ओवरी का स्ट्रक्चर यहाँ रहेगा, और इसके अंदर जो है ये pollen tube यहाँ stigma मान लीजिए होगा, तो ऐसे धीरे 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 ये माइक्रोपाइलर एंड की तरफ से ही जो है वो ovule की तरफ से वो मीन्स ovule के अंदर वो प्रवेश करेगा। दूसरा जो है chalazogamy, इसमें चैलेजल एंड, देखिए ये चैलेजल एंड है और ये माइक्रोपाइलर एंड है, तो चैलेजल एंड की तरफ से जो है pollen tube ने एंट्री ले लिया है, और यह फिर इस तरफ माइक्रोपाइलर एंड की तरफ वह धीरे धीरे प्रवेश करेगा। ये ovule में इसकी एंट्री हो चुकी है। तीसरा जो स्टेप है इसमें देखिए mesogamy, यह अध्यावर्णीय प्रवेश कहलाता है। इसमें चाहे तो यह फ्यूनिकल की तरफ से जो है pollen tube जो है वो इधर से प्रवेश करे, या जो इंट्यूगमेंट वाला साइड होता है उधर से वह प्रवेश कर सकता है pollen tube इस ovule के अंदर। तो यहाँ ध्यान देना है, फ्यूनिकल के जो अंदर प्रवेश जब करेगा, मान लीजिए इस साइड से जब pollen tube जो प्रवेश करता है उसके एग्जाम्पल में पॉपुलस है और पिस्टेसिया जो है उसके एग्जाम्पल्स हैं। जब इंट्यूगमेंट की तरफ से वह प्रवेश करता है तो इसका एग्जाम्पल है क्यूकुरबिट्स है। अब देखिए यहाँ पे chalazogamy का एग्जाम्पल में है कैजुराइना है, वॉलनट है, और most of the flowering plants जो होते हैं उसमें porogamy यानी जो है माइक्रोपाइलर एंड की तरफ से ovule के अंदर जो है pollen tube वह एंट्री लेता है। यह सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग प्लांट्स में यही वाला प्रोसेस होता है, porogamy वाला। तो यहाँ पर तीन रास्ते हैं जिसके द्वारा वह ovule के अंदर जो है pollen tube जो है वह एंट्री करता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग जो है पौधों में जो निषेचन की जो प्रक्रिया है या fertilization की जो प्रक्रिया है उसके अंतर्गत तीसरे स्टेप जो है उसके बारे में हम लोग जानेंगे कि pollen tube जो है वो embryo sac के अंदर कैसे प्रवेश करता है। देखिए, चाहे वो porogamy के द्वारा यानी माइक्रोपाइलर एंड के तरफ से या चैलेजल या गैमी यानी चैलेजल एंड की तरफ से या mesogamy जिसमें जो है इंटुगमेंट्स या फ्यूनिकल की तरफ से जो है pollen tube जो है वो ovule के अंदर जब प्रवेश करता है, चाहे तीनों तरह तरीकों से किसी भी तरीके से वह प्रवेश करे ovule में, लेकिन जब वह embryo sac में प्रवेश करेगा तो वो हमेशा ही जो है यह जो एंट्री होगी वह माइक्रोपाइलर एंड की तरफ से ही होगी embryo sac में, यानी embryo sac के अंदर माइक्रोपाइलर एंड के तरफ से ही जो है pollen tube वह प्रवेश करेगा। तो वही देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे, irrespective of place of entry of pollen tube into the ovule, मतलब ovule में वो चाहे किसी भी तरह से या किसी भी तरफ से वो एंट्री किया हो pollen tube, लेकिन जब embryo sac में जो है pollen tube जो है एंट्री लेगा तो वो हमेशा माइक्रोपाइलर एंड की तरफ से ही लेगा। इसके बाद क्या है, जो pollen tube का जो एंट्री होता है embryo sac के अंदर वह कीमोट्रॉपिक गाइडेंस के द्वारा होता है, जो कि सिनर्जिड्स के द्वारा कुछ केमिकल सिक्रीट किए जाते हैं। वह केमिकल्स जो है pollen tube को अपनी तरफ आकर्षित करता है। इस प्रक्रिया को हम लोग कीमोट्रॉपिक मूवमेंट कहते हैं। तो यहाँ पर यह प्रक्रिया होती है। उसके बाद क्या होता है कि कोई एक सिनर्जिड जो है, जैसे सपोज कीजिए ये दो सिनर्जिड्स हैं और यहाँ पर ये एक सेल है, तो उसमें से एक सिनर्जिड जो है वो डीजनरेट करना शुरू करता है जब pollen tube इसकी तरफ मूवमेंट कर रहा होता है। अब क्या है, pollen tube जो होता है वह enters, enters the embryo sac through degenerating synergids. ये जो pollen tube है इसी जो डीजनरेट कर रहा है, जो नष्ट हो रहा है सिनर्जिड, उसकी तरफ से वह एंटर करता है embryo sac में और उसमें फिर वो सिनर्जिड्स में एंट्री लेता है। उसी समय क्या होता है, जो pollen tube के, के टिप पर जो एम जो है ट्यूब न्यूक्लियस जो प्रेजेंट रहता है वो डीजनरेट कर जाता है। ध्यान देना है यहाँ पे, when tip of the pollen tube enters into the embryo sac, जब टिप वह प्रवेश करता है embryo sac में तो जो ये ट्यूब न्यूक्लियस है वह डीजनरेट कर जाता है। अब क्या है कि जो tip of pollen tube swells and burst due to endosmosis, यहाँ पे क्या होता है, एंडोस्मोसिस की प्रक्रिया होती है जिसके कारण जो है pollen tube का टिप जो होता है वो बर्स्ट कर जाता है। एंडोस्मोसिस मतलब उसमें वाटर का जो एंट्री होता है, इसके कारण ये टिप जो है इसका वो नष्ट हो जाता है और जो इसके पूरे के पूरा जो कंटेंट होता है और उसके साथ साथ जो मेल गैमेट्स होते हैं वो इस सिनर्जिड में रिलीज कर दिए जाते हैं। और फिर यहाँ से दो मेल गैमेट्स इसमें हमें दिखेंगे, वो दोनों मेल गैमेट्स आगे जो है fertilization में पार्टिसिपेट करेंगे। तो चलिए अब हम लोग fertilization के चौथे स्टेप के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए, Fusion of gametes and double fertilization के बारे में हम लोग जानेंगे अब। जैसे ही सिनर्जिड्स में जब मेल गैमेट्स एंटर करते हैं, जो डिजनरेट कर चुका होता है सिनर्जिड्स, तो ये दो, जो दोनों मेल गैमेट्स होते हैं वो दो तरह के fertilization में पार्टिसिपेट करते हैं। जो पहला fertilization है जो कि Syngamy कहलाता है या ट्रू fertilization होता है, उसमें मेल गैमेट जो होता है, दो मेल गैमेट में से एक मेल गैमेट जो है वह एक सेल के साथ फर्टिलाइज करता है या फ्यूज करता है और जाइगोट का फॉर्मेशन करता है। यह जाइगोट जो है आगे चलकर एम्ब्रियो में डेवलप होगा। यहाँ देखेंगे मेल गैमेट जो कि हैप्लॉयड स्ट्रक्चर है, एग सेल भी हैप्लॉयड स्ट्रक्चर है, यहाँ Syngamy की प्रोसेस हो रही है और जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। तो ये जो कि टू एन डिप्लॉयड अवस्था आ जाती है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, देखिए triple fusion, त्रिसंलयन इसको कहते हैं। सेकेंड मेल गैमेट जो होता है वह सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ फ्यूज करता है और प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस में बदल जाता है, जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में हम लोग पी ई एन पेन बोलते हैं। यहाँ ध्यान देना है मेल गैमेट जो कि हैप्लॉयड अवस्था में होती है, सेकेंडरी न्यूक्लियस डबल न्यूक्लियस होने के कारण वो डिप्लॉयड हो जाती है। Triple fusion, तो ये triple fusion यहाँ पे ये कहलाता है क्योंकि यहाँ पे दो न्यूक्लियस इसका और एक न्यूक्लियस इसका मतलब फ्यूज कर रहा है, इसलिए ये triple fusion कहलाता है। और इसके बाद जो संरचना बनती है वो है प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, जो कि ट्रिप्लॉयड अवस्था होती है। और ये जो triple fusion के बाद जो होता है, जो सेंट्रल सेल जो होता है वह प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल में बदल जाता है, उसी के अंदर ये न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है, जो कि बाद में आगे चलकर एंडोस्पर्म के रूप में या भ्रूणपोष के रूप में विकसित होगा। यही एंडोस्पर्म जो है ग्रोइंग एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। आगे देखिए यहाँ पर चूंकि यहाँ पर fertilization दो बार होता है, सेम embryo sac में दो बार fertilization की प्रक्रिया होती है और दो अलग तरह के स्ट्रक्चर इसमें बनते हैं, इस प्रक्रिया को हम लोग double fertilization कहते हैं। और इसके बारे में जो है नवाशिने ने जो है 1898 में डिस्कवर किया था इसको, दो प्लांट्स में, फ्राइटलेरिया में और लिलियम में इन्होंने इसको फाइंड आउट किया था। ये double fertilization की प्रोसेस के बारे में उन्होंने सबसे पहले नवाशिन नाम के साइंटिस्ट ने इसके बारे में बताया था, डिस्क्राइब किया था। तो इस तरह से पौधों में जो है दो बार fertilization की प्रक्रिया होती है सेम embryo sac में, इसलिए इसे हम लोग जो है double fertilization की प्रोसेस इसको कहते हैं। और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है। देखिए एंजियोस्पर्म्स और जिम्नोस्पर्म्स में थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस होता है। जैसे कि एंजियोस्पर्म्स में क्या होता है, जो एंडोस्पर्म का जो फॉर्मेशन होता है वो जाइगोट फॉर्मेशन के बाद होता है, जबकि जो जिम्नोस्पर्म्स होते हैं उनमें यह जो एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है वो एक तो पहले हैप्लॉयड अवस्था में होती है, उसमें double fertilization की प्रक्रिया नहीं होती है, क्योंकि जो एक मेल गैमीट होता है वह डीजनरेट कर जाता है, जिसके कारण सिर्फ उसमें जो एक बचा हुआ जो मेल गैमीट होता है वह एक सेल के साथ फ्यूज करता है और जाइगोट का फॉर्मेशन करता है, जबकि जो दूसरा मेल गैमीट होता है वो डीजनरेट कर जाता है और जो एंडोस्पर्म उसमें बनते हैं वो हैप्लॉयड नेचर के होते हैं और fertilization से पहले ही बन जाते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, एनर्जी का लॉस भी उसमें होता है। सपोज कीजिए कि जिम्नोस्पर्म्स में एंडोस्पर्म तो बन चुका है और उसके बाद fertilization की प्रक्रिया नहीं हुई, जो जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ ही नहीं, तो क्या होगा कि वह, अ, मतलब बीज का फॉर्मेशन नहीं होगा और वो जो पहली प्रोसेस जो थी एंडोस्पर्म का जो फॉर्मेशन हुआ जिसमें कि एनर्जी का लॉस हो चुका है ऑलरेडी, वह मतलब लॉस का ही काउंटिंग उसमें होगा, मतलब वो लॉस हो चुका है एक तरह से। लेकिन एंजियोस्पर्म्स में क्या होता है कि पहले जाइगोट का फॉर्मेशन होगा, उसके बाद जो है एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है। तो इस तरह से यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, अ, मीन्स एंजियोस्पर्म्स के लिए। जो एंडोस्पर्म होता है उसमें एक और ख़ास बात यह होती है यहाँ पर एंजियोस्पर्म्स में कि यह मेल और फीमेल दोनों कैरेक्टर्स इसमें रहते हैं। मतलब मेल जो फ्लावर होता है उसका भी कैरेक्टरिस्टिक रहता है, क्योंकि एक मेल गैमेट जो है इसमें यहाँ पर वो प्रोवाइड हो रहा है उसका क्रोमोसोम, और दूसरा जो है सेकेंडरी न्यूक्लियस जो कि फीमेल पार्ट होता है, फीमेल के द्वारा प्रोवाइडेड होता है, तो उसके भी कैरेक्टरिस्टिक्स या उसके भी क्रोमोसोम इसमें प्रेजेंट होते हैं। तो ये था double fertilization के बारे में। अगले पेज में हम लोग जो है सिग्निफिकेंस जो होता है, अ, double fertilization का, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। अब हम लोग दोहरे निषेचन यानी double fertilization के महत्व को समझेंगे। देखिए, सबसे पहला इसमें पॉइंट है, जो double fertilization की जो प्रक्रिया होती है उसमें triple fusion वाला फ-, अ, मतलब fertilization भी होता है, जिसके द्वारा एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है, और यह एंडोस्पर्म जो होता है ग्रोइंग एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। ध्यान देना है कि जो एंडोस्पर्म बनता है वही एंडोस्पर्म ग्रोइंग एम्ब्रियो को, अ, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है ग्रोथ के दौरान। दूसरा जो इसका पॉइंट है, endosperm is necessary for the production of viable seeds. देखिए, सप-, सपोज कीजिए एंडोस्पर्म बनेगा ही नहीं तो जो सीड है वह विकसित अच्छे ढंग से नहीं होगा, क्योंकि जो उसमें का एम्ब्रियो है वो मर चुका होगा जब उसमें एंडोस्पर्म बनेगा नहीं तब, क्योंकि एंडोस्पर्म जो है उस एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है और वह सीड जो है उसी के अंदर एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है। तो यदि वह एम्ब्रियो जिंदा रहेगा तभी वो सीड भी नए प्लांट को जन्म दे पाएगा। आगे है देखिए, it ensures the endosperm is formed only when the formation of embryo has occurred. मतलब यह, ये इंश्योर करता है कि जो एंडोस्पर्म तभी बने जब एम्ब्रियो का या जाइगोट का फॉर्मेशन हो चुका होता है, यानी जब fertilization पहला वाला syngamy वाला जो fertilization है वह हो जाएगा, यानी जिसमें जाइगोट बन जाएगा तभी यह एंडोस्पर्म बनना चाहिए, नहीं तो वो एनर्जी वेस्ट हो जाएगी। देखिए, so no wastage of energy occurs, इसमें वेस्टेज ऑफ एनर्जी अकर नहीं होता है। पहले जाइगोट बन जाएगा तब एंडोस्पर्म बनेगा, यदि जाइगोट नहीं बनेगा तो वो एंडोस्पर्म भी नहीं बन पाएगा। अब क्या होता है, this is an advancement over gymnosperms where endosperms is formed long before fertilization. ये देखिए जिम्नोस्पर्म के ऊपर एक एडवांसमेंट होता है, मतलब एंजियोस्पर्म का ये एक एडवांस्ड कैरेक्टरिस्टिक है। जिम्नोस्पर्म में क्या होता है कि जो एंडोस्पर्म होता है वो fertilization के बहुत पहले ही बन चुका होता है। यदि fertilization जो है जाइगोट वाला जो होता है यदि वो नहीं हो पाता है, in this case if fertilization fails, मतलब जाइगोट यदि नहीं बनता है तो एनर्जी जो स्पेंड हुआ था एंडोस्पर्म बनने में उस जिम्नोस्पर्म में वो वेस्ट हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं। It provide some male characters to endosperm. जैसा कि हमने देखा कि मेल गैमेट फर्टिलाइज करता है सेकेंडरी न्यूक्लियस से, तो वहाँ पे मेल और फीमेल दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स उस एंडोस्पर्म में आ जाते हैं। तो यह एंडोस्पर्म में कुछ मेल कैरेक्टरिस्टिक भी प्रोवाइड करता है। जबकि जिम्नोस्पर्म में क्या होता है, वो हैप्लॉयड स्ट्रक्चर होता है। ध्यान देना है, जिम्नोस्पर्म में जो एंडोस्पर्म होता है वो हैप्लॉयड कैरेक्टरिस्टिक होता है, सॉरी हैप्लॉयड स्ट्रक्चर होता है, और इसमें जो है फीमेल के गैमेटोफाइट से ये डेवलप होता है, तो उसमें फीमेल कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट होते हैं। अब हम लोग fertilization के पश्चात जो है पौधों के जो फूल होते हैं उनमें जो विभिन्न बदलाव आते हैं, उनके जो डिफरेंट पार्ट्स होते हैं उनमें क्या-क्या चेंजेज आते हैं Post fertilization के पश् मतलब के समय, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। देखिए, जैसे जो ओवरी का जो वॉल होता है वह फ्रूट वॉल में कन्वर्ट हो जाता है, पेरिकार्प के रूप में वह विकसित होगा। ओवरी जो है वह फ्रूट में बदल जाती है, ovule जो है वह सीड में बदल जाता है। जो ovule का जो इंटेगुमेंट होता है दोनों, उसमें से जो आउटर इंटेगुमेंट है वह टेस्टा के नाम से जाना जाता है और यह आउटर सीड कोट में बदल जाता है वो, जिसको हम लोग टेस्टा कहते हैं। जो इनर इंटेगुमेंट होता है वह टेगमेन में बदल जाता है, जो कि इनर सीड कोट कहलाता है। और न्यूसिलस जो है वो डीजनरेट कर जाता है। कुछ प्लांट्स में यह न्यूसिलस जो है वह पेरिस्पर्म के रूप में रह जाता है। सिनर्जिड्स जो है वो डीजनरेट कर जाते हैं। जैसे ही हमने देखा था कि जैसे ही pollen tube जो है वह ovule के अंदर प्रवेश करना होता है तो उस दौरान एक सिनर्जिड जो है वह डीजनरेट करना शुरू कर देता है, दूसरा सिनर्जिड कुछ समय के पश्चात जो है वह डीजनरेट कर जाता है। आगे जो है एंटीपोडल सेल है वह भी डीजनरेट कर जाते हैं। एग सेल जो है वह फ्यूज कर जाता है एक मेल गैमेट से और जाइगोट में वह बदल जाता है, जो कि आगे चलकर एम्ब्रियो का निर्माण करेगा और नए पौधे के रूप में विकसित होगा। सेकेंडरी न्यूक्लियस जो होता है वह एंडोस्पर्म के रूप में विकसित होगा। यह सेकेंडरी न्यूक्लियस जो है सेकेंड मेल गैमेट से fertilization करता है और एंडोस्पर्म में बदल जाता है। यह एंडोस्पर्म जो है वह फूड प्रोवाइड करता है या न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है ग्रोइंग एम्ब्रियो को। आगे जो है हिलम, यह हिलम जो है ये सीड का एक सीड पर आप देखेंगे एक स्कार के रूप में, एक डॉट के रूप में पाया जाता है, दिखता है हमें। स्कार ऑन सीड कहलाता है या हिलम ऑफ सीड कहलाता है। यह जो फ्यूनिकुलस है, जो फ्यूनिकुलस है यहाँ से यहाँ पर ध्यान देना, ये अलग है। फ्यूनिकुलस जो है वह सीड के स्टॉक में बदल जाता है, सीड के स्टॉक में बदल जाता है, जिस जो कि टूट भी सकता है या उसके साथ अटैच्ड रह सकता है, सीड जो है उसके साथ वह जुड़ा हुआ भी रह सकता है। आगे जो है माइक्रोपाइल, माइक्रोपाइल जो है वह सीड के ऊपर जो है एक माइक्रोपाइल के रूप में ही पाया जाता है या एक छेद के रूप में पाया जा सकता है, जैसे चने में हमको दिख जाता है। आगे है पेटल्स। पेटल्स जो है बहुत सारे केसेस में ये फॉल डाउन हो जाता, मतलब मैक्सिमम में वह फूल जो है उसका पेटल जो होता है वह खत्म हो जाता है, झड़ जाते हैं। जबकि कुछ केसेस में जैसे कि आप कह सकते हैं स्ट्रॉबेरी जो प्लांट होता है उसमें यह रह जाता है।
सेपल्स जो हैं वो फॉल डाउन कर जाते हैं, लेकिन कुछ प्लांट्स में जैसे ब्रिंजल में, टोमेटो में ये रह जाते हैं। आगे है पेडिसल जो होता है वह फ्रूट के स्टॉक के रूप में रह जाता है। stigma जो है वह फॉल डाउन कर जाता है, कुछ कुछ केसेस में ये पाया भी जा सकता है, जैसे केसर ये सब में यह पाया जाता है। एंथर जो है वह ड्राई अप हो जाता है और फॉल्स अप हो जाता है। तो इस तरह से हम लोगों ने Post fertilization यानी fertilization के बाद जो है फूल के डिफरेंट पार्ट्स में क्या-क्या चेंजेज आते हैं उसके बारे में हमने जाना। अब अगले वीडियो में जो है हम लोग जो है इसमें, अ, Post fertilization event के जो चार सबसे इंपॉर्टेंट जो, अ, प्रोसेस हैं या, अ, इवेंट्स होते हैं उसके बारे में हम लोग जानेंगे। जैसे सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे एंडोस्पर्म के बारे में, उसके बाद जो है जो जाइगोट जो एम्ब्रियो में कैसे डेवलप होता है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ये दूसरा भाग रहेगा। और फिर सीड के बारे में हम लोग देखेंगे और फ्रूट का फॉर्मेशन कैसे होता है, ये हम लोग एक-एक करके चार वीडियो में हम लोग इसका डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए thank you.